हेलो बच्चों, नमस्कार, गुड इवनिंग। एक बार फिर से आप सबका स्वागत है GACS JAIPUR के online platform chemistry by JB sir. जल्दी से जल्दी बच्चों एक बार कनेक्ट हो जाइएगा, फिर शुरुआत करते हैं यार। अब डेली हमारा आरपीएससी का सेशन रहेगा, तो प्लीज जब भी आपका सेशन हो आप प्रेजेंट रहिएगा। कल मैंने आपको बता दिया था कि मॉर्निंग में आप फर्स्ट पेपर की प्रिपरेशन कीजिएगा और शाम को जुड़ जाइएगा chemistry by JB sir YouTube channel पे। चलेगा, शुरुआत करते हैं यार सेशन की, एक बार फटाफट कनेक्ट हो जाइएगा। बहुत बढ़िया बढ़िया क्वेश्चंस आपके लिए लेके आए हैं। और देखो बच्चों, ये जो भी सेशन आपके रहने वाले हैं, अब ध्यान दीजिएगा, कोई भी किसी प्रकार पीजीटी लेवल के एग्जाम की अगर आप प्रिपरेशन कर रहे हैं, चाहे वो आपका RPSC SCHOOLLECTURER हो, चाहे आपका KVS हो, चाहे आपका एचटेट हो, चाहे आपका यूपी पीजीटी हो, तो एक ही लेवल के क्वेश्चन यहाँ पे पूछे जाते हैं, सही है। या फिर किसी भी स्टेट का पीजीटी लेवल का एग्जाम आप प्रिपेयर कर रहे हैं तो आपके लिए, चाहे सीटेट हो आपका, उसके लिए आपके लिए सारे सेशन हेल्पफुल होने वाले हैं। उसके साथ साथ chemistry by JB sir app के ऊपर आपके लिए एक टेस्ट सीरीज भी अवेलेबल है, वो टेस्ट सीरीज आप ज्वाइन कर सकते हैं। चलिएगा तो सेशन की शुरुआत करते हैं यार, जल्दी से जल्दी एक बार कनेक्ट हो जाइएगा वन बाई वन। बस आपको चेक करना है यार, आप जो पढ़ के आए हो डेली मैं आपको अपडेट कर देता हूँ ग्रुप के अंदर कि आज हम कौन सा टॉपिक लेके आएँगे। अगर आप वो टॉपिक पढ़ के आए हो तो बस चेक करना है आपने कितनी गलतियां की आज के सेशन में, क्या कुछ नया सीखने को मिला, क्या हम कुछ चीजें जो हमने पढ़ रखी थी क्या वो हम भूल तो नहीं गए। डेली बस आपको इतना सा चेक करना है और डेली ये जो सेशन है आपके हर टॉपिक को इम्प्रूव करवाएंगे। चलिएगा शुरुआत करते हैं यार पहले क्वेश्चन के साथ, इसी के साथ पहला क्वेश्चन आपके सामने है, क्वेश्चन नंबर फर्स्ट। फटाफट, ज्यादा टाइम कंज्यूम नहीं करेंगे, उतना ही टाइम आपको मिलेगा जितना टाइम आपको पेपर में मिलता है। <coughs> पहला सवाल आपके सामने है, <coughs> कह रहा था major product formed in the reaction, इस रिएक्शन में मेजर प्रोडक्ट कौन सा बनेगा, लीजिएगा। देखो भाई, अगर आप, अ, SCHOOLLECTURER RPSC का एग्जाम देने वाले हो तो ये सेशन आपके लिए डेफिनेटली यूजफुल होने वाले हैं। और ऐसा भी होगा सेशन के थ्रू आप बहुत कुछ सीखोगे, कुछ नए सवाल भी देखोगे और कुछ भूल गए हो उस बात को भी आप करेक्ट कर लोगे। पहला सवाल आपके सामने है, बता दीजिएगा what will be the correct answer, what will be the correct answer, क्या सही आंसर होगा।
में आपको क्या देखना था, जो NVS है, एन ब्रोमोसक्सिनाइड है, ये हमारे पास याद रखिएगा अब इसका काम, अगर एलाइलिक पोजीशन आ जाती है या फिर बेंजाइलिक पोजीशन आ जाती है वहां पे देखो, इससे RPSC SCHOOLLECTURER में भी प्यारे बच्चों तीन बार सवाल आ चुका है, प्लीज इट इज इंपॉर्टेंट है, इस रिएजेंट को ध्यान रखिएगा। और इतनी सी बात आपको याद रखनी है, एलाइलिक और बेंजाइलिक पोजीशन पे ये ब्रोमीन जोड़ देगा। अब हमारा जो सबस्ट्रेट दिया हुआ है, देखो एल्कीन हमें दिया हुआ है, अब इसकी आप देखो एलाइलिक पोजीशन देखो सर, एलाइलिक पोजीशन या तो फिर ये वाला यहाँ पे है एलाइलिक पोजीशन या फिर ये है, तो आप प्रोडक्ट में ये देखोगे। अब देखो ये वाला ऑप्शन कट गया भाई साहब, ये देखो यहाँ भी जोड़ा, यहाँ भी जोड़ा, ये भी कट गया, नन ऑफ दीज में तो है ही नहीं, तो देखो ये, ये वाली एलाइलिक पोजीशन यहाँ पे ब्रोमीन लगा हुआ है। First will be the correct answer. Clear है? चलें आगे, बोलो क्लियर है? अब तो आ रहा होगा साउंड यार, चेक कर लो, अब आ रहा है यार, अब आ रहा है साउंड, चेक कर लीजिएगा प्लीज। अब वॉइस आ रही है बच्चों, सेशन को जरूर शेयर करते रहो यार। जो भी बच्चे एच टेट की प्रिपरेशन कर रहे हैं, सी टेट की प्रिपरेशन कर रहे हैं, यूपी पीजीटी की प्रिपरेशन कर रहे हैं, झारखंड पीजीटी की प्रिपरेशन कर रहे हैं, भाई साहब अब ये पूरे मंथ जितने भी सेशन चलेंगे आपके लिए यूजफुल होने वाले हैं। बस जिन बच्चों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और थोड़ा सा हमारे प्लेटफॉर्म के लिए आज खुशी की बात यह भी है, टेन थाउजेंड सब्सक्राइबर, दस हजार सब्सक्राइबर हमने पूरे कर लिए हैं। आप सबका इसमें बहुत ज्यादा सपोर्ट रहा है, सही है। इसी तरीके से यार आप सपोर्ट करते रहो और हम और बच्चों को जोड़ते रहेंगे अपने इस प्लेटफॉर्म से। सही है, चलिएगा शुरुआत करते हैं, अगले क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। मैक्सिमम बच्चों ने सही जवाब दिया। अब जिनका भी गलत जवाब हुआ है यार अब नोट कर लीजिएगा, NVS आएगा तो एलाइलिक और बेंजाइलिक पोजीशन पे हम ब्रोमीन लगा देंगे। आइएगा अगले क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं फटाफट, ज्यादा टाइम नहीं लगाएंगे यार, सही है ना। क्वेश्चंस बिल्कुल आपके specific as per your exam ही क्वेश्चन है। अगला सवाल है, कह रहा है Clemmensen reduction will convert cyclohexanone into. भाई क्लीमेंसन रिडक्शन आपने पढ़ा था, क्लीमेंसन रिडक्शन आपको पढ़ाया हुआ है, रिएजेंट में भी पढ़ाया हुआ है। वोल्फ किश्नर रिडक्शन और क्लीमेंसन रिडक्शन दोनों NCERT में भी आप पढ़ते हो। बता दीजिएगा what will be the correct answer. बस आप गलती करते जाओ, सीखते जाओ, क्या सही आंसर होगा क्लीमेंसन रिडक्शन। और क्वेश्चन यार मैं वही लेके आता हूं जो पेपर में आपके या तो फिर लैब असिस्टेंट या फिर आपका कॉलेज लेक्चरर या फिर आर एमएससी एंट्रेंस, किसी ना किसी में क्वेश्चन पूछा गया हुआ है, ताकि क्वेश्चन आपके पेपर में वही आने यार, इसी तरीके के आने और उसी लेवल के क्वेश्चन मैं आपके लिए लेके आऊंगा, ना कोई हायर लेवल क्वेश्चन आपके करवाने वाला। बस फटाफट आप चेक करते रहो आपको याद है या नहीं याद, और किसी चीज को मिस करते हो तो तुरंत वहीं पे आपको लाइव सॉल्यूशन मिलेगा। चलिएगा, बहुत बढ़िया जवाब आ गया सर, ये हम गलत नहीं कर सकते, यस बिल्कुल सही है सर, साइक्लोहेक्सेन में चेंज हो जाएगा। देखो यार क्लीमेंसन रिडक्शन में एक बच्चे ने कमेंट भी कर दिया, सागर ने क्या यूज करते हैं। देखो अगर क्लीमन, क्लीमेंसन रिडक्शन की बात करते हैं तो सर ये हमारे, हमने NCERT जब पढ़ते हैं ग्यारहवीं बारहवीं में वहां पे भी पढ़ते हैं। अगर ये हमारे पास कार्बोनाइल कंपाउंड है, इसको अगर हम ट्रीट करवाते हैं जेड एन एच जी और एच सी एल हम लेते हैं तो यहाँ पे इसका क्या हो जाता है, रिडक्शन हो जाता है। हमें क्या दिया, साइक्लोहेक्सेनोन, तो भाई साइक्लोहेक्सेनोन क्या होगा सर जी, ये होगा, इसका हम क्लीमेंसन रिडक्शन करवाएंगे, Z N H G H C L क्या बन जाएगा सर, ये तो साइक्लोहेक्सेन बन जाएगा। B should be the correct answer. कर लोगे, सही है, चलिएगा बहुत बढ़िया। चलिएगा अगले क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्ड, फटाफट चेक करते हुए चलिएगा। एक और सवाल देखो, ऐसा सवाल आरपीएससी पहले भी इस तरीके का क्वेश्चन पूछ चुका है, आप पढ़िएगा आराम से। कह रहा था reagent required to convert three hexyne to trans three hexene, कौन सा रिएजेंट इन्वॉल्व होता है इसमें बताइएगा, जल्दी से बताओ भाई साहब, कौन सा रिएजेंट इन्वॉल्व होता है। टाइम नहीं यार, टाइम हमें पेपर में भी नहीं मिलेगा, यहां भी आपको कम टाइम मिलेगा, ताकि आप फटाफट अपना जवाब दो। क्वेश्चन को रीड आउट करो एक बार, तुरंत अपना चैट बॉक्स में आंसर दे दीजिएगा, क्या सही आंसर होगा <clears throat> बता दीजिएगा भाई साहब, what will be the correct answer, बोलो बोलो। यस यस बिल्कुल सही है यार। देखो अब देखो अ, याद रखिएगा, मैं आपको बता देता हूं, देखो रिएजेंट से पिछली बार भी छह से सात सवाल आए थे, तो ऑक्सीडेशन वाले रिएजेंट, रिडक्शन वाले, ऑर्गेनोमेटेलिक वाले और कपलिंग रिएक्शन जो भी हमने पढ़ी थी, सारी अच्छे से कवर कर लेना। पाँच से छह सवाल आपके बन जाएँगे और बहुत बढ़िया, यानी कि देखो इस तरीके से आप पढ़ के आओगे ना तो मजा भी आएगा। बहुत बढ़िया, सब बच्चों ने सही जवाब दिया है। सर ये हमने पढ़ा था, देखो थ्री हेक्साइन की बात कर रहा है यार, थ्री हेक्साइन थोड़ा आप बना के देख सकते हो यार, हेक्साइन है तो सर जी पक्की बात है हमारे पास कितने कार्बन एटम होंगे, तीन दो पांच और एक छह, यही होंगे ना यार। और सर तीसरी पोजीशन पे एक दो तीन, सर यहाँ पे हमारे पास क्या बना के दे दिया, ट्रिपल बॉन्ड बना के दे दिया। थ्री हेक्साइन को ट्रांस थ्री हेक्सीन में यार बताओ एल्काइन को ट्रांस में कौन चेंज करता है? सर जी बर्च रिडक्शन में हम पढ़ते थे, यस बिल्कुल सही है, डी होगा। अगर यहीं पे हमसे ये कह देता ना कि भाई हमें सिस में चेंज करके बताओ, किस में चेंज करके बताओ, सिस में, तो सिस में कौन सा रिएजेंट कन्वर्ट करता है? सर सिस के लिए तो हमने बहुत सारे रिएजेंट पढ़े थे, आपके पास एच टू पी डी सी आ जाए, H two P D C A C O three आ जाए, लिंडलार्ड्स कैटलिस्ट आ जाए, वो किसमें चेंज करता है एल्काइन को? सर एल्काइन को चेंज करता है सिस एल्कीन में, लेकिन ट्रांस में कौन चेंज करता है? Birch reduction. चलिएगा अगला सवाल देखो, द रिएजेंट यूज्ड, बहुत बढ़िया सवाल है यार, आ जाओ। The reagent used in the transformation of, भाई साहब आराम से, बिल्कुल ध्यान से, जल्दबाजी नहीं करनी, आराम से देखिएगा, हर रिएजेंट को पहचानो। एक सवाल में आपके पास चार रिएजेंट आते हैं, चारों रिएजेंट का आप फंक्शन रिवाइज करके देखो भाई ये क्या क्या करते थे, जवाब दे दीजिएगा। What will be the correct answer, फटाफट टाइम मिलेगा आपको जवाब देने का, आराम से अपना आंसर पढ़ते ही चैट बॉक्स में कमेंट कर दीजिएगा। What will be the correct answer. Yes यार देखो ये हमारा थोड़ा केमोसेलेक्टिविटी से था, बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही है, बहुत बढ़िया। याद रखिएगा हमने हाइड्राइड बेस्ड रिएजेंट पढ़े थे, लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड पढ़ा हमने, सही है, सोडियम बोरोन हाइड्राइड हमने पढ़ा, डाई, अ, डाई, इलेक्ट्रोफिलिक न्यूक्लियोफिलिक दोनों हमने पढ़े थे। यस बिल्कुल सही है, सही जवाब दिया है। देखो यार थोड़ा ध्यान दीजिएगा, N A B H four की बात करें ना तो N A B H four क्या करवाता है, इसकी जो केमोसेलेक्टिविटी क्या है, ये हमारे पास अगर कीटोन प्रेजेंट है और एस्टर प्रेजेंट है, कीटोन प्रेजेंट है और एस्टर प्रेजेंट है, तो ये हमारे पास एस्टर को एज इट इज रहने देता है, एस्टर का रिडक्शन नहीं करवाता, कीटोन का करवा देता है। Reduction of ketone in presence of ester. उसके अलावा हमने ये भी पढ़ा था कि सर ये हमारे पास कीटोन का करवाएगा, एल्डिहाइड का करवाएगा, एसिड हैलाइड का करवाएगा, ना तो ये एस्टर का करवाता, ना ये अमाइड का करवाता और ना ये एसिड का करवाता। बोलो, जबकि लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड जो है ना, ये इससे थोड़ा स्ट्रॉन्ग होता है। ये हमारे पास लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड जो होगा, यस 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 यस, ये हमारे पास दोनों का करवा देगा भाई, एस्टर का भी करवा देगा। <clears throat> समझा नहीं समझे?
बोलो। बाकी ये, ये तो आपको पता ही है, ये क्या होगा सर जी, ये तो हमारे पास क्लीमेंसन रिडक्शन आ गया, देखो क्लीमेंसन रिडक्शन, और ये भी आपको पता होना चाहिए N H two, N H two O H minus. ये, ये बताओ ये कौन सी रिएक्शन का रिएजेंट है, जल्दी से बताइएगा, ये कौन सी रिएजेंट का रि-, ए, कै-, कौन सी रिएक्शन का रिएजेंट? ये क्लीमेंसन का दे दिया भाई, ये क्लीमेंसन का दे दिया। अब आप मेरे को ये बताओ ये जो रिएजेंट है ये हम किसमें यूज करते हैं? ये देखो हर सवाल में चार ऑप्शन है, चारों ऑप्शन पे फोकस करो ताकि चार चीजें एक क्वेश्चन में आप सीख पाओ। अगर आप पढ़ के आए हो तो चैट बॉक्स में इसका जवाब जरूर दोगे आप, सही है, बहुत बढ़िया जवाब आ गया sir, Wolff Kishner reduction, very good, बहुत बढ़िया। चलिएगा अगले क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं, लीजिएगा अगला क्वेश्चन पढ़िएगा, ये भी बढ़िया सवाल है, आया हुआ सवाल है। देखो आरपीएससी पीवाईक्यू वो तो करवा चुका हूं, अब और एग्जाम के जो क्वेश्चंस हैं, सही है ना, आपका एच टेट हुआ, सी टेट हुआ, उस तरीके के क्वेश्चन आपके लिए लेके गए हैं, बता दीजिएगा। क्वेश्चन को ध्यान से पढ़िएगा, कह रहा है ये जो कन्वर्जन है, ये जो कन्वर्जन हमारे पास कौन सा रिएजेंट करवाएगा? यस बिल्कुल सही है, मैक्सिमम बच्चों ने सही जवाब दिया है, Wolff reduction, sorry Wolff Kishner reduction, बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही है। अगले क्वेश्चन पे चलिएगा फटाफट फटाफट। देखो यार अब ये सेशन आपके लिए है तो please be present in the session, present रहिएगा यार। देखो मैं भी अपनी सारी चीजें यार, सारी मेरा भी बहुत मन होया कि आज मैच है इंडिया और ऑस्ट्रेलिया का, मैं मैच देखूं यार, फिर भी हम कुछ उधर हमारा माइंड डाइवर्ट हुआ ही नहीं यार। आप सबके लिए हम भी अपनी सारी चीजें छोड़ के क्वेश्चन लिखते हैं, करवाते हैं, तो प्लीज आप भी प्रेजेंट रहा करो। <clears throat> और मैं उनसे नहीं कह रहा, जो बच्चे ऐप पे पढ़ रहे हैं वो तो कम से कम प्रेजेंट रहो यार। क्या सही आंसर होगा बता दीजिएगा, what will be the correct answer, what will be the correct answer बता दीजिएगा, what will be the correct answer. कोई कह रहे हैं ए होगा, कोई कह रहे हैं बी होगा। ऐसे ही तो फंसोगे आप पेपर में भाई साहब, ऐसे ही तो एग्जाम में आप फंसोगे, ऐसे ही तो एग्जाम में आप फंसोगे दोस्तों, ऐसे ही पेपर में आप फंसोगे। ध्यान रखिएगा यार, थोड़ा सा दिमाग लगाओ, थोड़ा सा दिमाग लगाओ। चलिएगा, बस बस, सबका गलत है, सबका गलत है भाई साहब, ऑल आर रोंग। आ जाओ अब, आ जाओ यार, क्या कर रहे हो? भी नहीं होगा, आपको पढ़ाया हुआ है यार, आपको पढ़ाया हुआ है, अरे आपको पढ़ाया हुआ है तो। अच्छा एक थोड़ी सी यार इसमें, हाँ एक यार एक कार्बन रहे, सही है सही है सही है, सवाल सही है, पढ़ाया हुआ है, क्या सही आंसर होगा बता दो जल्दी से भाई साहब, जल्दी से बता दो क्या सही आंसर होगा। बी गलत है। अरे यार क्या कर रहे हो भाई साहब, भाई साहब हेलो फोम रिएक्शन है रे, हेलो फोम रिएक्शन है, हेलो फोम रिएक्शन है भाई, हेलो फोम रिएक्शन है। Cl2 base then H positive, CS3 हमें दिया हुआ है, हेलो फोम साथ में बनेगा CS3Cl। कमाल हो गया यार, देखा ये बस इन्हीं गलतियों को रोकना है यार, इन्हीं गलतियों को रोकना है, क्योंकि वहां टाइम हमें कम मिलेगा, क्वेश्चन रीड आउट करते ही हमें जवाब देना होगा, बस इन गलतियों को हमें रोकना है। चलें आगे, समझ गए? चलिएगा आगे मूव करते हैं, लीजिएगा। अब देखो एमसीपीबी, एमसीपीबी नहीं करेगा यार, ये तो इपोक्सीडेशन करवाता है यार हमारे पास डबल बॉन्ड का। KMnO4 K2 ये हमारे पास ओवर ऑक्सीडेशन करवाते हैं यार, समझे या नहीं समझे? कर लोगे? चलिएगा अगला सवाल, Allylic bromination is carried out by. देखो यार अब तो ये क्वेश्चन बिल्कुल ध्यान दीजिएगा, हाँ ध्यान नहीं दिया था, ये कह रहे हैं सर हमने ध्यान नहीं दिया था, अगर ध्यान दोगे तो यार फिर गड़बड़ हो जाएगी, ध्यान देना पड़ेगा, कम टाइम होता है पेपर में, हमें उसी स्पीड से क्वेश्चन करने हैं। अब इस सवाल को तो कोई गलत नहीं कर सकता यार, ये आपका सवाल पूछा जा चुका है सेकंड ग्रेड में, एलाइलिक ब्रोमिनेशन हम किससे करवाते हैं बताइएगा, चार ऑप्शन आपके सामने है। एलाइलिक ब्रोमिनेशन के लिए हम कौन सा रिएजेंट यूज करते हैं? यार थोड़ी देर पहले ही मैंने चर्चा की है, यस यस, अब गलती नहीं होनी चाहिए भाई। क्या यूज करते हैं एलाइलिक या फिर बेंजाइलिक पोजीशन पे अगर हमें ब्रोमिनेशन करवाना है तो sir then we use NBS, N bromosuccinimide. चलिएगा एक और सवाल हो गया इस रिएजेंट से, कर लोगे? चलिएगा बहुत बढ़िया, फटाफट यार सेशन को जरूर शेयर करते हो ना, जिन बच्चों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिएगा और शेयर जरूर करते रहो यार, प्लीज केमिस्ट्री के ग्रुप में इतनी सपोर्ट जरूर करते रहो। जो जो बच्चे आरपीएससी की प्रिपरेशन कर रहे हैं आपके दोस्त, सबके साथ वीडियो को शेयर जरूर करते रहो। क्वेश्चन नंबर सेवन आ जाइएगा, अगला सवाल देखो, ये एक और सवाल, अब तो यस हीट देगा, हीट देगा, पेपर में हीट देगा, हीट देगा, पहले एनबीएस के साथ हीट देगा। एक और सवाल आ गया, ये सारे सवाल आए हुए हैं भाई साहब, बताइएगा। पीजीटी लेवल के एग्जाम के क्वेश्चन करवा रहा हूं क्योंकि क्वेश्चन ये आपस में रिपीट होते हैं। RPSC SCHOOLLECTURER के तो हमने कर लिए, अब बस क्वेश्चन देखते जाओ आप। In the following reaction major product is, और एक काम हमारा आज हो जाएगा भाई, NVS से अगर अब सवाल आ गया तो अब गलत नहीं करेंगे, बता दीजिएगा what will be the correct answer. Yes D D D D, सबने डी बोला है, यस भाई देखो हमारे पास सर जी ये दिया हुआ है, और सर NVS की खास बात अभी पढ़ी थी, एलाइलिक पोजीशन और बेंजाइलिक पोजीशन पे क्या करवाता है, ब्रोमिनेशन करवाता है। तो यहां देखो ये हमारे पास बेंजाइलिक पोजीशन हो गई, इसका एक हाइड्रोजन हटाओ ब्रोमीन लगाओ, ऐसा कौन सा ऑप्शन है सर? ऐसा ऑप्शन हमारे पास डी ही है, डी ही है, डी ही है।
कर लोगे? चलिएगा, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया, आगे मूव करते हैं। सवाल नंबर आठ लीजिएगा, आ जाओ, ये सवाल देखते हैं कौन करेगा। पढ़ाया हुआ आपको, पढ़ाया हुआ है। What will be the correct answer? आपके नोट्स में ही है ये सवाल भाई, और सवाल आया हुआ भी है, आपके नोट्स में भी है और सवाल आया हुआ भी है। रिएजेंट दिया हुआ है एच टू पी डी। पहले तो ये कमेंट करके बता दो ये जो रिएक्शन है ये रिएक्शन कौन सी होगी। आपके नोट्स में भी है सेम रिएक्शन। सेशन को जरूर शेयर करते रहो यार। जिन बच्चों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है please subscribe the channel for daily notification. और अगर आपने हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं किया है तो टेलीग्राम भी ज्वाइन कर सकते हो। चलिएगा, what will be the correct answer? सब कह रहे हैं सर डी होगा, प्रतिमा जी डी कह रही हैं, संदीप कुमार जी कह रहे हैं सर डी होगा। आओ देखो यार सवाल किसका है, ध्यान दीजिएगा। सवाल बताओ कहाँ पढ़ा था हमने ये? यार ये हमने पढ़ा था रिडक्शन में, हमने दो बातें पढ़ी थी। एक तो मेटल बेस्ड रिडक्शन की बात कर रहे थे हम, कैटालाइटिक हाइड्रोजिनेशन की बात कर रहे थे, और एक टॉपिक हमने पढ़ा था हाइड्रोजिनोलाइसिस, हाइड्रोजिनोलाइसिस। और आपको पता है सर ये हमारे पास आ गया एच टू पी डी, तो ये हमारे पास क्या करवाएगा सर? ये बॉन्ड क्लीवेज करवाएगा। और क्लीवेज कैसे होगी ये भी आपको पता होनी चाहिए। क्लीवेज कैसे होगी सर? ये तो एक एनएच या फिर ओ, ओ, ओ कार्बन ऑक्सीजन बॉन्ड का क्लीवेज करवाएगा और एक नाइट्रोजन कार्बन बॉन्ड का क्लीवेज करवाएगा। तो भाई ये यहां से क्लीवेज होगा, ये यहां से क्लीवेज होगा, इस तरीके से क्लीवेज होगी। तो यहां से तो देखो आपको पता है क्या चला जाएगा सर, टोलवीन, यहाँ पे C S two C S three जाएगा। क्या क्या रिलीज होगा सर? एक तो हमारे पास ये बन गया यहाँ से टोलवीन, दूसरा सर बीच से क्या रिलीज होगा, C O two, C O two, और इसके साथ हाइड्रोजन लग जाएगा एन एच टू, जिसको हम बोल रहे थे हाइड्रोजिनोलाइसिस। डी हमारे पास बन जाएगा। समझा नहीं समझे? बोलो, कर लोगे यार? समझ आया? सही है ना? तो देखो हर टॉपिक से, हर जो आपका रिएजेंट जो आप पढ़ के आए हो, सारे टॉपिक आप हर रिएजेंट से आपकी कनेक्टिविटी बन जाएगी, सही है ना? चलिएगा, बहुत बढ़िया, चलो आगे मूव करते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन कह रहा था most suitable catalyst for the hydrogenation of two pentyne to cis two pentene. लो भाई साहब, ये सवाल भी पीवाईक्यू ही है, सही है ना? कॉलेज लेक्चरर में ऐसा सवाल पूछा जा चुका है। The most suitable catalyst for the hydrogenation of two pentyne दिया हुआ है, सिस टू पेंटीन में बदल गया। देखो यार ये तो बिल्कुल कर लो यार, हर बार पेपर में लैब असिस्टेंट हो, चाहे आपका फर्स्ट ग्रेड हो, सेकंड ग्रेड हो, कॉलेज लेक्चरर हो, इन सवालों में तो बिल्कुल गलती मत करना। बता दो क्या सही आंसर होगा।
हाँ, अरे कौन सा कैटलिस्ट यूज करेंगे बताओ भाई साहब। सर एल्काइन को किसमें चेंज किया है? सिस में चेंज किया है। यस, लिंडलार्ड्स कैटलिस्ट हमने पढ़ा था भाई साहब, ये दे रखा P D H two C A C O three. बोलो yes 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 yes, D will be the correct answer. बस चेक करते हुए चलो, सही है। कोई सवाल आपका गलत होता है उसको नोट कर लो भाई, ये मुझे फिर से एक बार रिवाइज करना है, बस चलिएगा। क्वेश्चन नंबर 10, एक और सवाल देखो यार, बहुत बढ़िया क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर 10 बढ़िया सवाल है और आपको पढ़ाया हुआ है। बेयर्स रिएजेंट की बात कर रहा है, कह रहा है which of the following alkene will give racemic mixture with Baeyer's reagent. Baeyer's reagent के साथ इनमें से कौन सा एल्कीन है जो हमें रेस्की-, रेसमिक मिक्सचर देगा? अगर आप अपने नोट्स पढ़ के आए हो तो दोस्तों ये आपके नोट्स में भी है। कॉन्सेप्ट लगाइएगा, पहले तो आपको पता होना चाहिए बेयर्स रिएजेंट क्या करता है। पहले तो ये बात पता होनी चाहिए ना आपको, बेयर्स रिएजेंट क्या काम करता है, बेयर्स रिएजेंट क्या काम करता है, बेयर्स रिएजेंट क्या काम करता है। पहले तो आपको बेयर्स रिएजेंट पता होना चाहिए। सर बेयर्स रिएजेंट में हमने पढ़ा था 1% के ओ एच प्लस क्या था, के एम एन ओ फोर, यही तो था। बताओ इसका काम क्या होता है, पहले इस रिएजेंट का फंक्शन बताओ भाई साहब, इस रिएजेंट का फंक्शन बताइएगा क्या काम करता है। पहले तो इसका काम पता होना चाहिए आपको। बताओ भाई एल्कीन के साथ ये क्या करता है? यस यस सर, ये डायोल बनाता है। क्या बनाता है? डायोल। और भाई ये जब डायोल बनाता है एल्कीन के साथ तो कैसा एडिशन होता है? सर सीन एडिशन होता है, सीन एडिशन। और इसकी स्टीरियो केमिस्ट्री से रिलेटेड आपको एक रूल पढ़ाया था, यस सागर ने कमेंट कर दिया सर एटीएम रूल से हम कर देंगे। किससे कर देंगे? एटीएम रूल से कर देंगे। और जब इसमें आप एटीएम रूल लगाओगे, थोड़ा ध्यान दीजिएगा, देखो बच्चों समझना, एटीएम में हम ये कहते हैं भाई हमारे पास A represent mode of addition anti और सिन हो सकता है, टी रिप्रेजेंट हमारा सबस्ट्रेट कैसा है, और एम मीजो। अगर एंटी एडिशन है, ट्रांस एल्कीन है तो मीजो प्रोडक्ट बनता है। उसके बाद आपको बताया था भाई इनमें से तीनों में से कुछ भी आए एक लेटर हमें मैच करना होगा। अब आप कैसे देखते भाई हमारे पास रिएजेंट का मोड ऑफ एडिशन कैसा है? सर सीन है। बोलो भाई। अब आपको एक बात कह दी, प्रोडक्ट कैसा दे रहा है भाई? प्रोडक्ट दे रहा है रेसमिक। कैसा प्रोडक्ट दे रहा है? रेसमिक। तो पक्की बात है तीनों में से एक वर्ड मैच करवाएंगे तो सर एल्कीन कैसा लेना पड़ेगा हमें? ट्रांस। और भाई साहब ट्रांस एक में ही दे रखा था, थर्ड में। बिल्कुल यार एटीएम रूल से बिल्कुल ट्रिकी क्वेश्चन था, आराम से हो जाता। बहुत बढ़िया, मैक्सिमम बच्चों ने सही जवाब दिया है सर, थर्ड होगा। और वैसे भी देखो अब इसको देख लो आप, थर्ड को देखो यार, सिंपल हमारे पास क्या दिया हुआ है सर, ट्रांस टू ब्यूटीन हमें दिया हुआ है, यानी कि ये हमारे पास ब्यूटीन है C S three C S three, यही तो है सर। इसमें हम लेके आएंगे क्या, वन परसेंट के ओ एच, यानी कि सिन एडिशन करवाएंगे किसका, सर जी डायोल का। जब आपके पास ये सबस्ट्रेट कैसा हो गया सर, ट्रांस हो गया, सर इसका मोड कैसा है, सर सिन है, सर एक वर्ड मैच हो गया तो दूसरा वर्ड हमारे पास मैच नहीं होना चाहिए, तो फिर हम प्रोडक्ट क्या बनाएँगे सर? फिर हम प्रोडक्ट बनाएँगे रेसमिक। प्रोडक्ट कैसे बनाएँगे हम यहाँ पे? रेसमिक, रेसमिक मिक्सचर हमारे पास बन जाएगा O H H H C S three C S three, ये दो प्रोडक्ट हमारे पास बन जाएँगे। समझा नहीं समझे? बोलो। अगर हमसे कहता भाई साहब पेयर ऑफ इनेंशियोमर बना के बताओ तो फिर क्या करते बताओ, फिर हमारा आंसर क्या हो जाता, जल्दी से बताओ। अगर हमसे कहता पेयर ऑफ इनेंशियोमर बना के बताओ तो फिर आप क्या करते बताइएगा भाई। सर उस केस में हम क्या करेंगे, फिर हमारे पास सिस टू ब्यूटीन आ जाएगा। कर लोगे, ध्यान रखिएगा यार, ATM rule very very important. और एटीएम रूल को हमने कई जगह अप्लाई किया था जब भी एल्कीन में हमने एडिशन पढ़ाई, रिएक्शन पढ़ी थी, सही है। चाहे ओस्मियम O4 आ जाए, चाहे आपके पास बेयर रिएजेंट आ जाए, दोनों रिएजेंट सिस डायोल की फॉर्मेशन करते हैं। चलिएगा अगले क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। क्वेश्चन नंबर 11 कह रहा है इन द गिवन रिएक्शन, बता दो भाई साहब, बता दो, बता दो अगला सवाल। भाई साहब आपको ये सवाल जब हम एल्कीन की रिएक्शन पढ़ रहे थे कार्बोकैटायन में, और आपको NCERT सीरीज में भी ये सवाल करवाया हुआ है इस तरीके का, रिएक्शन का नाम भी बता दीजिएगा, बताओ बताओ बता दीजिएगा क्या प्रोडक्ट बनेगा एच जी ओ ए सी का ट्वाइस, क्या प्रोडक्ट बनेगा फटाफट बता दीजिएगा। सेशन को जरूर शेयर करते रहिएगा यार, सेशन को जरूर शेयर करते रहिएगा बच्चों। चलिएगा, निखिल ने जवाब दे दिया है बी, विजय कह रहे बी होगा, यस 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 सर जी पहले हम करवाएँगे ऑक्सीमर्क्यूरेशन then डीमर्क्यूरेशन। NCERT सीरीज में सेम सवाल आपको करवाया हुआ है। देखो हमारे पास प्रोडक्ट क्या बनेगा, ध्यान दीजिएगा यार। देखो सबसे पहले आपको पता है alkene is an electron rich species, तो सी एच टू पे जब हमारे पास यहाँ पे H G O A C हम लेके आते हैं तो इसका हम अटैक करवाते हैं, ये इस पे अटैक करेगा, ये यहाँ, तो हमारे पास यहाँ जो इंटरमीडिएट स्टेट बनती है बच्चों, एक बार थोड़ा देख लीजिएगा उसके बारे में भी। ये हमारे पास सी एच टू, ये सी एच टू, यहाँ ओ एच ओ ए सी, ये एच जी, इसके साथ ओ ए सी, एक ओ ए सी चला जाता, कुछ इस तरीके की हमारे पास ट्रांजिशन स्टेट यहाँ पे बनती है। अब क्या होगा, हमें एम ई ओ एच दिया हुआ है, तो यार ये जो एम जी ओ एच है ना, एम ई ओ एच, ये अब एज ए न्यूक्लियोफाइल का यहाँ अटैक करेगा, ये इधर से टूट जाएगा, ये हमारे पास सी एच टू इसके साथ ओ एम ई लग गया, यहाँ पे सी एच टू के साथ एच जी ओ ए सी था। अब इसका हम क्या करवा देंगे, डीमर्क्यूरेशन, N, N A B H four क्या करवाएगा, डीमर्क्यूरेशन। यहां से हमारे पास क्या बन जाएगा सर, सी एच टू के साथ ओ एम ई था, यहाँ पे सी एच टू डीमर्क्यूरेशन करवाओगे तो सी एच थ्री बन जाएगा, यानी कि हमारे पास प्रोडक्ट बनेगा बी बी बी।
सही है। तो एल्कीन देखो आपके सिलेबस में alkene, alkane, alkyne, halo halo array, halo alkene या फिर हेलो एरेन्स, ये आपको दिए हुए हैं यार सिलेबस में, और NCERT सीरीज में भी हम कवर कर चुके हैं। तो प्लीज किसी भी सेशन को आपको मिस नहीं करना है। और अब तो मैं डेली आपके लिए क्वेश्चन सेशन लेके आऊंगा यार, आपको बने रहना है, सही है ना। रोज मैं आपसे गलतियां करवाऊंगा, बस आपको नोट करते हुए चलना है। अगले क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। Which compound undergo haloform reaction? एक और बढ़िया सवाल, हैलोफॉर्म को दिमाग में बैठा लो, हर पेपर में सवाल आया हुआ है, हर बार पेपर में सवाल आया हुआ है हैलोफॉर्म रिएक्शन से, और पूरा आपको कार्बोनाइल कंपाउंड बेस्ड रिएक्शन में पढ़ाया हुआ है। बता दीजिएगा इनमें से कौन सा कंपाउंड है जो हैलोफॉर्म रिएक्शन देगा। और इससे पहले नेम रिएक्शन वाला जब मैं सेशन लेके आया था पीवाईक्यू सेशन, उसमें भी हमने हैलोफॉर्म रिएक्शन के पीवाईक्यू देखे थे। बता दीजिएगा what will be the correct answer. Yes बताइएगा भाई। देखो सवाल इस तरीके से आएगा, बिल्कुल सही है, जवाब दे दिया है बच्चों ने, सर सी आएगा, सी आएगा, सी आएगा, बहुत बढ़िया, बिल्कुल सही जवाब है यार, C will be the correct answer. Yes देखो हैलोफॉर्म रिएक्शन के लिए क्या बताया था एल्कोहल के केस में, या फिर एल्डिहाइड और कीटोन और एल्कोहल। सर एल्कोहल के केस में हमने ये पढ़ा था, ये जो OH जिस कार्बन के साथ लगा हुआ है, अगर इसके साथ हमें ये सी एच थ्री ग्रुप मिल जाता है, ये सी एच थ्री ग्रुप मिल जाता है, तो वो हमारे पास हैलोफॉर्म रिएक्शन देता है। लेकिन sir tertiary alcohol haloform reaction नहीं देता, टर्सरी अल्कोहल हैलोफॉर्म रिएक्शन नहीं देता। तो टर्सरी अल्कोहल यानी कि डी वाला ऑप्शन तो वैसे ही कट गया। बोलो अब ये है प्राइमरी अल्कोहल, यार प्राइमरी अल्कोहल है लेकिन इसके साथ हमारे पास सी एच थ्री होना जरूरी है। सर प्राइमरी अल्कोहल में तो केवल इथेनॉल ही है जो हैलोफॉर्म रिएक्शन देता है, यही देता है क्योंकि इसमें इसके साथ सी एच थ्री प्रेजेंट है। अब बात करते हैं यार सेकेंडरी अल्कोहल की। ये सेकेंडरी अल्कोहल था, लेकिन सर इस अल्कोहल के साथ हमारे पास, सॉरी ये भी हमारे पास प्राइमरी है, लेकिन इसके साथ यहाँ पे क्या है, सी एच, सी एच थ्री नहीं है, ये भी नहीं देगा। ये आ जाओ, ये सेकेंडरी अल्कोहल है, इस तरफ हमें क्या मिल गया, सी एच थ्री मिल गया, तो आंसर क्या होगा, सी। तो haloform reaction very very important, कई बार क्वेश्चन पूछा गया है, तो प्लीज याद रख लीजिएगा यार। अगर एल्डिहाइड और कीटोन आते हैं तो उसमें भी हम याद रखेंगे। अगर मैं कहूं आपसे, बताओ अब आपको जवाब देना है भाई, जवाब देना है, क्या ये हैलोफॉर्म रिएक्शन देगा, क्या ये एल्डिहाइड हैलोफॉर्म रिएक्शन देगा? आपसे सवाल दे दे, क्या हमारे पास ये दे दे बेंजाल्डिहाइड आपके पास ये बना के दे दे, क्या ये हैलोफॉर्म रिएक्शन देगा? तो सर एल्डिहाइड में तो केवल हमारे पास ये जो एसिटल्डिहाइड बनता है, ये ये ये, यही हैलोफॉर्म रिएक्शन देता है। बोलो, कीटोन में भी हमारे पास अल्फा पोजीशन पे सी एच थ्री का होना जरूरी है, तभी हमारे पास हैलोफॉर्म रिएक्शन होगी, वरना नहीं होगी। कर लोगे? चलिएगा, बहुत बढ़िया, आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टीन आ जाइएगा। क्वेश्चन नंबर तेरह आपके सामने है यार, बता दीजिएगा। और देखो Birch reduction very very important, कुछ तो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है जिनसे हर बार सवाल आते ही हैं। बताइएगा क्या प्रोडक्ट बनेगा। और बर्च रिडक्शन में हमने बहुत सारी चीजें पढ़ी थी यार। The product formed in the reaction, इस रिएक्शन में हमारे पास क्या प्रोडक्ट बनेगा बताइएगा, फटाफट जवाब दीजिएगा, क्या प्रोडक्ट बनेगा। The product formed in the reaction, इस रिएक्शन में हमारे पास प्रोडक्ट क्या बनेगा, जल्दी से जल्दी जवाब दे दीजिए। अब बस लग जाओ, शाम थोड़ा, शाम का मुझे एक घंटा डेली आप दो और सीरियसली दो यार, सही है ना। Seriously in the sense morning में जो भी टॉपिक आपको बताया जाता है उसको आप पढ़ के आओ और फिर उसको चेक करो, उससे रिलेटेड आपको बहुत बढ़िया आ गया। देखो यार सिंपल सा तरीका था सर, हमारे पास ये ग्रुप कैसे दे रखे हैं सर, इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप है, सी एस थ्री भी कैसा इफेक्ट शो करता है sir, plus H plus I, दोनों इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप है। क्या पढ़ा था, जब भी बेंजीन पे इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप आएंगे तो सर उनको हम कहाँ रखेंगे सर, उसको हम रखेंगे sp2 हाइब्रिडाइज्ड पोजीशन पे, sp2 कार्बन पे रखेंगे। अगर इलेक्ट्रॉन विड्रोइंग आता है तो उसको हम रखेंगे sp3 पे। यही सिखाया था, यही सिखाया था। अब आ जाओ चेक करो भाई साहब ऐसा कौन सा ऑप्शन है सर। यहाँ ये एम ई रह गया, यहाँ पे ओ एम ई रह गया, और यहाँ पे ये तो बिल्कुल ही गलत है भाई। The correct answer should be C. Sandeep Kumar भाई देखो बर्च रिडक्शन को पढ़ लीजिएगा, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। बी नहीं होगा, बी नहीं होगा, बी नहीं होगा भाई, C will be the correct answer. अब जिनका बर्च रिडक्शन गलत हुआ है जाएंगे ऐप के ऊपर और बर्च रिडक्शन की पूरी पीडीएफ या जो आपने नोट्स बनाए थे वो एक बार रिवाइज कर लेंगे, सही है ना, क्योंकि हैलोफॉर्म रिएक्शन हुई, बर्च रिडक्शन हुआ है, इंपॉर्टेंट रिएजेंट से छह सात सवाल मिलते ही हैं, सही है ना। चलिएगा आगे मूव करते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन आ जाइएगा भाई साहब, आपकी नोटबुक में है ये सवाल, आपकी नोटबुक, नोटबुक में है। The conversion is carried out by, बहुत बढ़िया सवाल है, बताइएगा इस कन्वर्जन को कौन सा रिएजेंट कैरी आउट करवाएगा। हमने oxidation based chromium metal based reagent पढ़े थे। What will be the correct answer? पहला कह रहा है पीडीसी डीसीएम के साथ, दूसरा कह रहा है पीडीसी डीएमएफ के साथ, तीसरा कह रहा है कोलिंस रिएजेंट, नंबर चार पे कह रहा है पीसीसी। बताइएगा भाई। और हमने इसमें भी दो तरीके के ऑक्सीडाइजिंग एजेंट पढ़े थे क्रोमियम बेस्ड में सर जी, एक तो हमने पढ़ा था क्या, स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट, और एक हमने पढ़ा था माइल्ड ऑक्सीडाइजिंग एजेंट। क्या सही आंसर होगा, क्या सही आंसर होगा?
देखो पहले तो सबस्ट्रेट को पहचानो बच्चों, पहले तो सबस्ट्रेट को पहचानो। सर सबस्ट्रेट दिया हुआ है हमें, क्या दिया हुआ है सर? हमें दिया हुआ है प्राइमरी अल्कोहल। प्राइमरी अल्कोहल को किसमें चेंज कर दिया सर जी? एसिड में चेंज कर दिया। अब सर प्राइमरी अल्कोहल को एसिड में स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट करवाते हैं। प्राइमरी हमारे पास अल्कोहल को एसिड में कौन से रिएजेंट ऑक्सीडाइजिंग एजेंट करवाते हैं? Strong oxidising agent. भाई साहब ये सारे के सारे ना, सारे के सारे माइल्ड ऑक्सीडाइजिंग एजेंट हैं, सारे के सारे माइल्ड ऑक्सीडाइजिंग एजेंट हैं, ये माइल्ड ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है। तो ये क्या करवाएंगे? प्राइमरी अल्कोहल को सर जी एल्डिहाइड में चेंज करवाएंगे, लेकिन स्पेशली आपकी नोट में लिखवा हुआ है पीडीसी के साथ। भाई पीडीसी के साथ अगर डीसीएम लेते हो, डाइक्लोरोमीथेन लेते हो, CH2Cl2, तो फिर हमारे पास क्या बनता सर? इस केस में तो हमारे पास बनता एल्डिहाइड। लेकिन अगर हम डीएमएफ ले लेते हैं, डीएमएफ, तो ओवर ऑक्सीडेशन होता है। आपकी नोटबुक में है स्पेशल बी आएगा, क्या सी सी के चक्कर में पड़ रहे हो? तो प्लीज बच्चों ध्यान दीजिएगा, मैं आपसे फिर से बता देता हूं। ऑक्सीडेशन बेस्ड रिएजेंट की अगर बात करें, क्रोमियम मेटल बेस्ड रिएजेंट और मैग्नीज मेटल बेस्ड रिएजेंट, दो सेशन यूट्यूब पे पड़े हुए हैं, एक एक डेढ़ डेढ़ घंटे के वीडियो हैं, उनको फास्ट स्पीड में आप एक बार रिवाइज जरूर कर लीजिएगा। उसमें सबका कंपैरिजन करवाया हुआ है, सारे उनसे रिलेटेड क्वेश्चन करवाए हुए हैं। तो टाइम मिले तो कल एक बार देख लेना ताकि आपका कोई कंफ्यूजन ना रहे। सही है, चलिएगा, बिल्कुल सही है। डीएमएफ में एसिड बनेगा, डीएसएम में, डीसीएम में एल्डिहाइड बनेगा। चलिएगा आगे मूव करते हैं। क्वेश्चन नंबर 15 आ जाइएगा, बताइएगा भाई साहब। <clears throat> बस रिएक्शन का नाम जल्दी से जल्दी चैट बॉक्स में कमेंट करके बता दीजिएगा, क्योंकि आपके पेपर में सवाल ऐसे ही आने, इसी लेवल के आने हैं, उसी लेवल के क्वेश्चंस मैं करवा रहा हूं। बस एक बार पढ़िएगा और जवाब दे दीजिएगा। टारगेट हमारा 120 में से हमें 110 सवाल, 110 प्लस सवाल सही करने ही है। आ, अभी देखो, अभी हम थोड़ा रिएजेंट लेके आए हैं, अब एक दो दिन में आपके दो दो तीन तीन टॉपिक एक साथ लेके आऊंगा, तो प्लीज रिएजेंट थोड़ा बड़ा चैप्टर था तो इसका एक ही टॉपिक लेके आए, लेकिन जो माइनर टॉपिक होंगे वो दो तीन सेशन आपके लेके आऊंगा, मतलब दो तीन टॉपिकों का एक सेशन लेके आऊंगा, तो प्लीज बने रहिएगा। चलिएगा, जवाब आ गया है भाई साहब, यस यस यस। रिएजेंट देखते ही पहचान गए। देखो स्वर्ण ऑक्सीडेशन से पहले भी कॉलेज लेक्चरर में एक बार सवाल आ चुका है। यस, स्वर्ण ऑक्सीडेशन नहीं होगा भाई साहब क्योंकि बेस नहीं है। ध्यान दीजिएगा, ध्यान दीजिएगा, समझना। स्वर्ण ऑक्सीडेशन में भी क्या होता है सर, ये भी स्वर्ण ऑक्सीडेशन में क्या होता है, हम डीएमएसओ लेते हैं और सर ये ऑक्साइल क्लोराइड लेते हैं और इसके साथ बेस लेते हैं, बेस, जब जाके स्वर्ण ऑक्सीडेशन होता है। ये भी माइल्ड ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होता है, प्राइमरी अल्कोहल को एल्डिहाइड में, सेकेंडरी अल्कोहल को कीटोन में बदलता है, लेकिन यहाँ बेस गायब है तो क्या होगा, स्वर्ण सब्स्टिट्यूशन होगा, स्वर्ण सब्स्टिट्यूशन होगा भाई, सब्स्टिट्यूशन। और स्वर्ण सब्स्टिट्यूशन होगा तो कौन सा प्रोडक्ट बनेगा, D D D D D.
डी बनेगा। कर लोगे? यस, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बिल्कुल सही है बच्चों। इसी तरीके से बस आप सेशंस में अपने जवाब देते रहिएगा, हर टॉपिक को चेक करते रहिएगा। चलिए आगे मूव करते हैं। क्वेश्चन नंबर 16 लीजिएगा, एक और सवाल आ गया। पायरिडीन का बर्च रिडक्शन करवाएँगे तो क्या बनेगा भाई साहब? पायरिडीन का बर्च रिडक्शन करवाएँगे तो क्या बनेगा? देखो हेट्रोकेमिस्ट्री आपके सिलेबस में नहीं है, लेकिन हेट्रोकेमिस्ट्री से रिलेटेड कई बार एक दो क्वेश्चन पेपर में आ चुके हैं, तो वो आप पढ़ना चाहो तो मैं उनके लेक्चर भी अपलोड कर दूँगा, अगर पीडीएफ भी आप देखना चाहो तो। लेकिन क्वेश्चन सेशन में जो हम कवर करें उनको जरूर आप कीजिएगा। बनेगा भाई साहब, क्या बनेगा? हाँ करवाया हुआ है, बर्च रिडक्शन में भी करवाया हुआ है सेम सवाल। चलिएगा, जवाब आ गया है, यस यस यस, बिल्कुल सही है। देखो जिस तरीके से बेंजीन में हम करवाते हैं भाई, बेंजीन का हम बर्च रिडक्शन करवाते हैं तो क्या करते हैं सर जी, वन फोर डाइन हमारे पास बन जाता है इस तरीके से, यही बनता है, सेम यही काम होगा, सही है। बस याद रखिएगा जो नाइट्रोजन है उसको हम sp3 में ही रखेंगे यहाँ पे, सही है ना, उसको डबल बॉन्ड के साथ नहीं रखेंगे, बी बनेगा, बी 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 बी। चलिएगा आगे मूव करते हैं। क्वेश्चन नंबर 17 आ जाइएगा। कह रहा है द अननोन स्पीसीज इज, बताओ भाई साहब कौन सा रिएजेंट यूज होगा इसमें? <clears throat> आपकी नोटबुक में पढ़ा रखा है रिएजेंट में, रिएजेंट में आपकी नोटबुक में पढ़ाया हुआ है, फटाफट अगर आप पढ़ के आए हो तो बता दो। और रिएजेंट का ये स्पेसिफिक फंक्शन हमने पढ़ा था, आपको क्या दिया हुआ है? आपको साइक्लिक एस्टर दिया हुआ है। साइक्लिक एस्टर, साइक्लिक एस्टर को हम क्या बोलते हैं बच्चों? एमएससी एंट्रेंस में आया, अभी आ रही हूँ एमएससी एंट्रेंस में, बताओ। साइक्लिक अमाइड, साइक्लिक अमाइड दिया था, साइक्लिक अमाइड को हम क्या बोलते हैं, ये सवाल पूछा था। तो साइक्लिक अमाइड तो होता है हमारे पास लैक्टम, और साइक्लिक एस्टर होता है लैक्टोल, और लैक, सॉरी लैक्टोन, लैक्टोन, और लैक्टोन को किसमें बदल दिया गया है सर? लैक्टोन को बदल दिया गया है लैक्टोल में। और ऐसा काम कौन सा रिएजेंट करवाता है बताओ, फटाफट बताओ भाई साहब। DIBAL H, yes yes yes, DIBAL H ये काम करवाता है। कर लोगे? बोलो। देखो अब देखो यहाँ पे ऑप्शन भी काटते हुए चलो यार, लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड नहीं भाई साहब, ये तो दोनों जगह OH बना देता है, ये तो तोड़ देगा इसको, इधर भी OH बना देगा, इधर भी OH बना देगा। ये, ये कौन है सर? ये विटिंग रिएजेंट है। ये कौन है? विटिंग रिएजेंट है। और भाई साहब लिक्विड अमोनिया, इसका इसके साथ कोई लेना देना नहीं होता। कर लोगे? चलिएगा, बहुत बढ़िया। तो याद रखिएगा डाइबल एच हमारे पास साइक्लिक एस्टर बोले तो लैक्टोन को किसमें बदल देता है? लैक्टोल में, लैक्टोल में बदल देगा। चलिएगा क्वेश्चन नंबर 18 लीजिएगा, एक और सवाल देखो यार, फटाफट जवाब दे दीजिएगा। कह रहा था reagent involve in the conversion, कौन सा रिएजेंट इसमें, अ, इन्वॉल्व होगा? बिल्कुल ध्यान से देखो यार, ये सवाल भी आया हुआ है। तो अब एक बात आपके दिमाग में चली गई है साफ साफ कि जो रिएजेंट से जो क्वेश्चन पूछे गए हैं भाई, हैलोफॉर्म रिएक्शन तो आप नेम रिएक्शन में पढ़ते हो, सही है, बर्च रिडक्शन, लिंडलार्ड्स कैटलिस्ट, सही है, NVS और ऑक्सीडेशन और हाइड्राइड बेस्ड रिडक्शन हमने पढ़ा, ऑक्सीडेशन हमने पढ़ा, कपलिंग रिएक्शन हमने पढ़ी, हाइड्रोजिनेशन हमने पढ़ा, हाइड्रोजिनोलाइसिस हमने पढ़ा, हर टॉपिक से सवाल पूछा गया है। यस यस यस, आ गया जवाब सर, ये तो बिल्कुल इसका तो आप गलत नहीं करेंगे। देखो यार कैसा हमें किसमें चेंज कर दिया सर, सिस में दे दिया, सिस में, सिस में कौन चेंज करेगा, लिंडलार्ड्स, लिंडलार्ड्स क्या होगा, H two P D C A C O three. चलिएगा, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। अगला क्वेश्चन देखो भाई साहब, एक और सवाल देखो, कह रहा था reagent involve in Wolff Kishner reduction, ये सवाल भी ऐसे आया हुआ है। वोल्फ किश्नर रिडक्शन में कौन सा रिएजेंट इन्वॉल्व होता है, बताइएगा फटाफट बता दो भाई। <clears throat> बिल्कुल आसान सा सवाल है, बिल्कुल आसान सा सवाल है, बता दीजिएगा। वोल्फ किश्नर रिडक्शन में कौन सा रिएजेंट इन्वॉल्व होता है, वोल्फ किश्नर रिडक्शन में कौन सा रिएजेंट इन्वॉल्व होता है? चलिएगा, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। यस डिगलाइम, यस डिगलाइम था ना, इसका मेल्टिंग पॉइंट बहुत ज्यादा होता है, melt at high temperature. Yes NH2 hydrazine होता है और उसके साथ क्या होता है, KOH, बेस लेते हैं, base. D will be the correct answer, D will be the correct answer. कर लोगे? चलिएगा, बहुत बढ़िया। अगले क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। द प्रोडक्ट पी इज, आ जाओ भाई, एमसीपीबीए से ऑलरेडी पहले एक बार सवाल आ चुका है और अभी आरयू एमएससी एंट्रेंस हुआ था उसमें भी सवाल आपका एमसीपीबीए से आया था। द प्रोडक्ट पी इज, बिल्कुल ध्यान से यार पढ़ के बताओ क्या बनेगा, थोड़ा स्टीरियो केमिस्ट्री से रिलेटेड भी है और सेम एग्जांपल आपकी नोटबुक में भी है, बस आप चेक करो आप पढ़ के आए हो या नहीं पढ़ के आए हो। सर एमसीपीबी आ गया है, मेटाक्लोरो पर बेंजोइक एसिड क्या करवाता है सर, ये इपोक्सीडेशन करवाता है। क्या करवाता है? इपोक्सीडेशन करवाता है। बताइएगा भाई साहब कौन सा आंसर बनेगा? <clears throat> मैं तो भाई खुशबू शर्मा कह रही है सर सी होगा, नहीं सी सी सी, अच्छा सी सी ऑप्शन कह रहे हैं। यस सागर कह रहे हैं stereo chemistry decide from OH, yes yes yes. देखो बच्चों ध्यान रखिएगा, यस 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 बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही है। देखो <clears throat> OH के केस में ही ऐसा होता है, एमसीपीबीए जब हमारे पास हाइड्रोजन डिलीवर करेगा तो ये लोन पेयर कंटेनिंग ग्रुप आ गया OH के साथ हाइड्रोजन बॉन्डिंग में इन्वॉल्व होगा, तो पोलर ग्रुप है उसी सेम फेज से डिलीवर करेगा हाइड्रोजन को, तो सॉरी जो हमारे पास यहाँ ऑक्सीजन आएगा उसी तरफ से डिलीवर होगा जिस तरफ में आपका ये ग्रुप प्रेजेंट है। तो ओ है, ऑक्सीजन जो है इपोक्सीडेशन जो रिंग बनेगी वो हमारी कहाँ बनेगी, अबाव बनेगी, सही है। अगर यहीं पर OH की जगह ध्यान रखिएगा OCH3 हो जाता या फिर CH3 हो जाता तो फिर हमारे पास आंसर क्या आता सर, फिर आंसर डी आता। उस केस में कहां से जाएगा, बिलो से जाएगा। तो यहाँ पे याद रखिएगा OH के केस में ऐसा होता है, OCH3 के केस में भी ऐसा नहीं होगा और ना ही CH3 के केस में होगा। उस केस में हम लेस हिंडर्ड साइट से ही डिलीवर करवाएंगे ऑक्सीजन को, इपोक्सीडेशन वहीं से करवाएंगे। चलिएगा क्वेश्चन नंबर 21, the reagent used in the conversion. बता दो भाई साहब, बिल्कुल ध्यान से देखो, आराम से देखो, इस कन्वर्जन में कौन सा रिएजेंट इन्वॉल्व होगा। देखो यार कोई सवाल आपको नया मिल भी जाता है ना पेपर में, तो प्लीज यू आपको एक बार चारों रिएजेंट देखने हैं, क्या पता उन चार रिएजेंट में तीन रिएजेंट के आपको फंक्शन पता हो और कोई नया सवाल बना के दे दे, तो कम से कम ऑप्शन काट के आप कर सकते हो। बताइएगा what will be the correct answer, फटाफट अपना जवाब दे दीजिएगा भाई, क्या सही आंसर होगा। देखो यार H2PDC क्या करवाता है, देखो अब ऑप्शन काटो यार, देखो ए क्यों चूज कर सर, ये तो हमारे पास हाइड्रोजन बॉन्ड का क्या करवाएगा, रिडक्शन करवाएगा यार, ये तो हमारे पास रिडक्शन करवाएगा। TiCl4K, अरे सर ये तो हमारे पास याद करो ये कौन सी रिएक्शन होती है सर, ये हम यूज करते हैं मैकमरी में, मैकमरी कपलिंग रिएक्शन में। सर ये हमारे पास क्या करवाएगा, बेंजीन का रिडक्शन करवा देगा। बचा कौन, D D D D D D. तुली पागल कह रहे सर बी कौन सा है, ये अभी आएगा। मैकमरी कपलिंग पढ़ी थी हमने भाई, हमने देखो मेटल बेस्ड कपलिंग रिएक्शन भी हमने पढ़ी थी तीन चार। डी आएगा, yes. D D Q, D D Q क्या होता है, जब आपको बाइनऑर्गेनिक पढ़ाता हूं पहला लेक्चर में आपको जब पोरफायरिन की बात करते हैं वहां पे बताता हूं डाइक्लोरो डाइसाइनोक्यूनोन। इस रिएजेंट की खास बात क्या होती है, ये हमारे पास दो काम करता है, एक तो सिस्टम को साइक्लाइज करता है, दूसरा एरोमेटाइज भी करता है। एरोमेटाइज हो गया ना ये रिंग, ये रिंग भी तो एरोमेटाइज हो गई, याद रखिएगा। आप डीडीक्यू आ जाए, ऐसा कोई सवाल बना के दे दे तो डीडीक्यू हमारे पास क्या करवाता है, साइक्लाइजेशन भी करवाता है और एरोमेटाइजेशन भी करवाता है। कर लोगे? <clears throat> चलिएगा अगले आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 22 लीजिएगा, एक और सवाल देखो, ओस्मियम O4 आ गया भाई साहब आपके सामने, ओस्मियम O4 NMO हमने पढ़ा था ये रिएजेंट भी, बता दो क्या बनेगा, what will be the product formed in the reaction, कौन सा प्रोडक्ट बनेगा, फटाफट जवाब दीजिएगा, इतना टाइम हम आपको आपके पेपर में नहीं मिलेगा। क्वेश्चन पढ़ो, देखो, जवाब दो।
चलिएगा, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। एक कुछ बच्चे कह रहे हैं सर ए होगा, कुछ बच्चे कह रहे हैं सर बी होगा। चलिएगा, एक बात बता देता हूं, देखो हम पढ़ते हैं यार, इसको पढ़ाया हुआ भी है। जब बात आ जाती है भाई सेलेक्टिविटी की, तो हमने ओस्मियम ओ फोर में यही बताया था, यस सिन डाइओल बनाता है, डाइओल की फॉर्मेशन करता है, यस बेयर्स रिएजेंट का ये भाई है। लेकिन हमारे पास अगर दो एल्कीन आ जाते हैं तो याद रखिएगा ये हमारे पास मोर इलेक्ट्रॉन रिच को पहले करवाएगा, yes more electron rich alkene में पहले डाइओल बनाएगा। और आप देख सकते हो यहाँ पे इन दोनों में मोर इलेक्ट्रॉन रिच एल्कीन कौन सी है, यही होगी यार, क्योंकि इसमें देखो कितने अल्फा हाइड्रोजन हो गए, दो, दो चार, दो छह, दो आठ। मोर इलेक्ट्रॉन रिच एल्कीन बीच वाली है, तो बीच वाली में हम क्या कर देंगे, डाइओल का फॉर्मेशन कर देंगे। Second will be the correct answer. कर लोगे, समझ आ गया? चलिएगा, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही है। चलिएगा अगले क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। एक और सवाल देखो बच्चों, एक और सवाल देखो, आराम से पढ़िएगा। कह रहा था transformation is carried out by, इस ट्रांसफॉर्मेशन को कौन सा इनमें से रिएजेंट है जो करवाएगा? बिल्कुल ध्यान से देखिएगा, बिल्कुल ध्यान से, आराम से। कौन सा रिएजेंट है जो इस ट्रांसफॉर्मेशन को कैरी आउट करवाएगा? और एल्कीन वाले चैप्टर में भी ये कॉन्सेप्ट आपको पढ़ाया हुआ है। What will be the correct answer बता दीजिएगा। यस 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 यस, बिल्कुल सही है। देखो यार ध्यान दीजिएगा, हमने पढ़ा था एच टू पी डी सी एक इक्विवेलेंट आपको दिया हुआ है, दो इक्विवेलेंट देता तो दोनों को करवा देता, एक इक्विवेलेंट आपको दिया हुआ है। और इसके ऑर्डर में भी हमने पढ़ा था, जितना हमारे पास एल्कीन, अ, स्टेरिकली लेस हिंडर्ड होगा उसका फास्ट करवाएगा। तो यहाँ पे ये हमारा एल्कीन सब्स्टिट्यूटेड है, ये लेस हिंडर्ड है, तो पहले इसका हो रखा है। समझा नहीं समझे? चलिएगा, अगर इसी सवाल में, अगर इसी सवाल में ये प्रोडक्ट बना के दे देता भाई साहब, ध्यान से देखो, ध्यान से देखो, अगर इसी सवाल में ये प्रोडक्ट बना के दे देता, अब आपसे कहता बताओ ये कन्वर्जन कौन करवाएगा, ये कन्वर्जन कौन करवाएगा, तो आप क्या चूज करोगे बताइएगा, फटाफट बताइएगा। आपसे कह देता इससे हमारे पास ये बन गया, ये दोनों डबल बॉन्ड एज इज रह गए, अब कौन सा रिएजेंट ये काम करवाएगा, जल्दी से बता दीजिएगा भाई साहब।
बोलो बोलो। हाँ देखो यार, इसके लिए ना सुन लो, इसके लिए तो दोनों ही आंसर हो जाएँगे, L I L H four भी और L I B H four भी, दोनों ही हो जाएँगे इसके लिए, तो दोनों करवा देंगे। कीटोन का रिडक्शन किसमें, एल्कोहल में कर लोगे। चलिए आगे मूव करते हैं, क्वेश्चन नंबर 24 आ जाओ। एक और सवाल देखो, एक और सवाल देखो भाई साहब, एक और सवाल कह रहा था अबाउट रिएक्शन इज, ये जो रिएक्शन है ये कौन सी रिएक्शन है? पहला ऑप्शन विटिंग रिएक्शन, दूसरा कह रहा है बर्च रिडक्शन, तीसरा कह रहा है क्लीमेंसन रिडक्शन, नंबर 4 कह रहा है मैकमरी रिएक्शन। बता दो यार, ये तो बता दो, बता दो, बता दो। तो हमने मेटल बेस्ड कपलिंग रिएक्शन भी पढ़ी थी 3-4, तो प्लीज उन पे भी फोकस रखिएगा यार। मैकमरी से पहले भी सवाल आ चुका है, सही है। जहां हम रिएजेंट यूज करते हैं क्या, T I C L four, T I C L three plus के, ये यूज कर लीजिएगा, या फिर टी आई सी एल फोर के साथ L I L H four भी ले लेते हैं, या फिर टी आई सी एल थ्री के साथ जेड एन भी ले लेते हैं। तो जहां टाइटेनियम आ जाए रिएक्शन कौन सी हो जाएगी, McMurry coupling. Yes yes yes, D will be the correct answer. चलिएगा अगले क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। क्वेश्चन नंबर 25 आइएगा। <clears throat> सवाल आया हुआ है, ये भी, ये भी सवाल आया हुआ है। The reagent involved in the conversion, कौन सा रिएजेंट है जो इसमें इन्वॉल्व होता है? आराम से क्वेश्चन को पढ़ लीजिएगा, फिर अपना जवाब दे दीजिएगा। कौन सा रिएजेंट इस कन्वर्जन में इन्वॉल्व होता है, फटाफट बता दीजिएगा। कर लो यार, आया हुआ है पहले भी, कई बार बता चुका हूं, कई बार बता चुका हूं भाई साहब, कई बार बता चुका हूं, सही है। <clears throat> कर लोगे? यस यस। रिएक्शन का नाम भी बता दो, रिएक्शन का नाम, यस, रोजनमंड रिडक्शन, बार बार आया हुआ है यार ये सवाल, सही है, NCERT में पढ़ते हैं, सही है। तो हमारे पास क्या करेगा सर, एसिड हैलाइड को किसमें चेंज कर देगा, एल्डिहाइड में चेंज कर देगा। रिएजेंट क्या यूज करते हैं, H two P D B S O four, quinoline और इसके साथ यूज किया जाता है। कर लोगे? समझे या नहीं समझे? सही है, चलिएगा। तो देखो बच्चों ध्यान दीजिएगा, आज के इस सेशन में आपने क्या क्या देखा, बर्च रिडक्शन आपने देखा, रोजनमंड रिडक्शन आपने देखा, वोल्फ किश्नर रिडक्शन आपने देखा, क्लीमेंसन रिडक्शन आपने देखा, बेयर्स रिएजेंट आपने देखा, ऑस्मियम ओ फोर आपने देखा, इपोक्सीडेशन आपने देखा, ऑक्सीडेशन आपने देखा, L I B H four, N A B H four, सारे रिएजेंट लगभग आपने देखे, हाइड्रोजिनोलाइसिस आपने देखा। तो इस तरीके से डेली मैं आपके लिए यार आज क्वेश्चन में कम ही लेके आया था, अ, अ, तो हमने थोड़े स्पीड से आज ज्यादा क्वेश्चन कर लिए, कल मैं और भी ज्यादा क्वेश्चन लेके आऊँगा, सही है। नंबर ऑफ क्वेश्चन हम थोड़े ज्यादा रखेंगे, फोर चालीस क्वेश्चन डेली लेके आया करूँगा, तीस चालीस क्वेश्चन, आज 25 ही लेके आया था। बस आप एक टाइम फिक्स कर दो, मुझे ये बता दो जिस टाइम पे आप सारे बच्चे अवेलेबल रहोगे। भाई टाइम हमारे पास 3 ही है, या तो सेवन पी एम बताओ, या फिर एट पी एम, या फिर नाइन पी एम। कौन सा टाइम आपको पसंद है वो टाइम बता दीजिएगा जिस टाइम पे आप 100% फ्री रहो, ताकि हम लाइव गलती करें, क्योंकि पेपर में आप भी क्या होगा, पेपर में तो आपको क्वेश्चन फेस करने ही है, तो उससे पहले एक बार डेली क्वेश्चन फेस कीजिएगा, सही है।
और डेली मैं आपको टॉपिक बता के जाऊंगा, उसी टॉपिक को आपको पढ़ के आना है। और अब mission all PGT level exam, आप किसी का भी <clears throat> कहीं से भी आप प्रिपेयर कर रहे हो, किसी भी कोचिंग इंस्टीट्यूट से आप पढ़ रहे हो, तो दोस्तों अगर आप किसी भी पीजीटी लेवल के एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो डेली मैं आपको मिलूंगा। एक टाइम आप फिक्स कर दीजिएगा, या सेवन पीएम पे सब बच्चे कह रहे हैं, सही है, seven PM, seven PM, seven PM, yes yes, ज्यादा है सेवन पीएम, यस। तो डेली मैं आप आपको फिक्स कर दिया है भाई, सेवन पीएम पे मैं मिलूंगा ही, ताकि आपके पास वीडियो आए, लिंक आए या ना आए, आप सेवन पीएम पे डेली मुझे मिलेंगे, सही है ना। डेली क्लास आपकी रहेगी ही, समझ गए। चलिएगा, अब ये आप बिल्कुल अच्छे से प्रिपेयर करके आएंगे। और देखो दोस्तों, कल का टॉपिक मैं आपको बता देता हूं। कल का टॉपिक है, थोड़ा सा आपको पढ़ के आना है, चलिएगा पढ़ के आइएगा। D block chemistry, coordination chemistry नहीं, केवल D block chemistry, D block chemistry, केवल डी ब्लॉक आप पढ़ के आएंगे। केवल कल का जो टॉपिक है वो आपका है डी ब्लॉक, बारहवीं लेवल का, ट्वेल्थ लेवल का, सही है। और आईयूपीएसी, आईयूपीएसी, बाकी जो कोऑर्डिनेशन वाले हैं, कोऑर्डिनेशन तो यार खूब करवा रखा है, सवाल आपका कोऑर्डिनेशन का उसी में से आएगा। डी ब्लॉक पे थोड़ा ध्यान देते हैं, जो बारहवीं लेवल के जो सवाल आते हैं उन पे कल हम फोकस करेंगे, तो ये रहेगा, सही है। L I B H four, L I L H four से कम है या ज्यादा? भाई लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड सबका स्ट्रोंग है, लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड सबसे आगे है, सबसे आगे है, सबसे आगे है, सबसे आगे है। N A B H four पीछे आता है, ये सब कार्बोनाइल कंपाउंड का करता है। ये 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 हमारे पास एसिड अमाइड का नहीं करता, ये हमारे पास एस्टर का भी नहीं करता, ये ऑर्डर होता है। REAGENTQUESTION SESSION, देखो रिएजेंट अगर आपने नहीं भी पढ़ा है ना, तो आप केवल यूट्यूब पे ये सर्च करके देखना REAGENT BY JB SIR, कम से कम मेरी पचास वीडियो आ जाएंगे आपको रिएजेंट रिएजेंट की, तो पूरे रिएजेंट पढ़ाए हुए हैं बिल्कुल बेसिक से लेके डिटेल, कम से कम पैंतालीस लेक्चर है, मिल जाएंगे यूट्यूब पे, तो आप पढ़ लेना। कल मिलूंगा भाई साहब डी ब्लॉक केमिस्ट्री के साथ, और सब बच्चे मुझे मिलेंगे सेवन पीएम पे, सही है ना। सेवन पीएम आज हमारा फिक्स है, सही है। <clears throat> और डेफिनेटली कल आप अच्छे से पढ़ के आओगे। पायल जैन कह रही है एफ ई टू सी, अरे ये सवाल ओएमसी के क्या F E T C O nine पढ़ लो आप अच्छे से, ओएमसी में पढ़ाया हुआ है, ये बिल्कुल हल्के हल्के सवाल है। F E two C O nine में बता दो भाई, F E two C O nine में कितने बॉन्ड होते हैं? सर जी F E two C O nine का देखो ऐसा स्ट्रक्चर होता है, एक मेटल मेटल बॉन्ड होता है, तीन सीओ हमारे पास ब्रीजिंग में होता है, ऐसा होता है स्ट्रक्चर। ओएमसी के दूसरे तीसरे लेक्चर में पढ़ाया हुआ है। पॉइंट ग्रुप होता है इसका D three H, D three H, ये गेट में पूछा गया था। चलेगा, हम नेट गेट की बात नहीं करेंगे, अब केवल पीजीटी लेवल की बात करेंगे। कल का जो टॉपिक है वो डी ब्लॉक। दिन में आप फर्स्ट पेपर को पढ़िएगा और शाम को सात बजे बिल्कुल एक्यूरेट टाइम पे मिलिएगा गलती करने के लिए। Thank you so much. इसी तरीके से जिन बच्चों ने यार चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, प्लीज सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा YouTube Channel को, और मैं इसी तरीके से आपको मिलता रहूंगा। और थैंक यू सो मच यार, आपने इतना सपोर्ट किया। आज के दिन हमारे दस हजार सब्सक्राइबर फॉलो हो गए हैं। और जितने बच्चे RPSC SCHOOLLECTURER की प्रिपरेशन कर रहे हैं यार, मेरा एक जो मन है वो यही है यार, आप सबका सिलेक्शन हो और आपका हम यहाँ वेलकम करें, स्वागत करें और सेलिब्रेट करें। तो बस थोड़ा सा टाइम बचा है, पहले पेपर पे फोकस करो मॉर्निंग में, सही है ना, और फिर बीच में दिन में टाइम मिलता है, जो काम मैं आपको दे के जाऊं उस काम को आप करके आओ, और फिर शाम को हम गलतियां करते हैं, सही है। आठ से दस दिन हम जो टॉपिक हमारे जो मतलब जो ग्यारहवीं बारहवीं लेवल के हैं या फिर जो टॉपिक ऐसे हैं जिनसे हमने जो ज्यादा क्वेश्चन नहीं किया उन टॉपिक को करवाऊंगा, फिर मैं पूरा सेशन लेके आया करूंगा, फिजिकल, इनऑर्गेनिक, ऑर्गेनिक, इस तरीके से, सही है। थैंक यू सो मच बच्चों, पढ़ाई करते रहो, wish you all the best, best of hard work ही होता है, जो मेहनत करता है वही आगे जाएगा। फिर से मैं आपसे यही कह रहा हूं, जो भी बच्चे RPSC SCHOOLLECTURER की प्रिपरेशन करना चाहते हैं तो आप कोई टॉपिक आपका वीक है तो आप CHEMISTRY BY JB SIR app download कीजिएगा, आप टेस्ट सीरीज भी ज्वाइन कर सकते हैं, सही है। चलिएगा, थैंक यू सो मच, पढ़ते रहिएगा, मेहनत करते रहिएगा। <clears throat> स्टडी मंत्रा कह रहे हैं सर जीरो मानना है। अरे भाई सुनो, मानने का क्या है यार, मानने का तो अभी देखो एक आया, अभी देखो यार एमएससी एंट्रेंस का अभी पेपर हुआ था, रेफरेंस भी बता दिया, फिर भी उन्होंने अपनी चलाई ना, आंसर यही होगा। तो मानने का क्या है भाई, F E two C O nine में किसी भी किताब में पढ़ लो, चेंज हुआ होगा, पक्की बात है, जीरो नहीं होता यार F E two C O nine में बॉन्ड ऑर्डर, सही है ना। आप कैलकुलेट कर लो, एटीन इलेक्ट्रॉन रूल अप्लाई करके देखो, आयरन के कितने होंगे सर, आयरन के हमारे पास होंगे आठ, तीन सी ओ, आठ और छह चौदह, एक दो तीन और एक चार, तब जाके एटीन इलेक्ट्रॉन रूल फॉलो होगा। एक होता है यार इसमें मेटल मेटल बॉन्ड, सही है। चलिएगा, हाँ सेशन सारे हेल्पफुल होंगे, मैं कल मिलूंगा आपको, बता दिया है डी ब्लॉक के साथ। चलिएगा, थैंक यू सो मच।